बिहार में शराब कांड के बाद झारखंड सरकार अलर्ट मोड पर है। राज्य पुलिस महानिदेशक के निर्देश पर पूरे राज्य में अवैध शराब भट्टियों के खिलाफ अभियान चलाया जा रहा है। इसी क्रम में रविवार को सरायकेला खरसावां जिला के आदित्यपुर थाना पुलिस ने सापड़ा उत्तमडीह के बीच जंगल में अवैध रूप से संचालित महुआ शराब भट्टी को ध्वस्त किया। इस दौरान पुलिस ने करीब 200 लीटर नकली शराब और इतना ही जावा महुआ नष्ट किया। वह भारी मात्रा में शराब बनाने में प्रयुक्त सामानों को जब्त किया है। इस संबंध में जानकारी देते हुए थाना प्रभारी राजन कुमार ने बताया कि उन्हें लगातार सूचना मिल रही थी कि क्षेत्र में अवैध शराब भट्टी का संचालन हो रहा है, जिसके बाद एसपी के निर्देश पर यह कार्रवाई की गई है। उन्होंने क्षेत्र में संचालित अवैध शराब कारोबारियों को सख्त हिदायत देते हुए कहा कि अविलंब अवैध शराब का कारोबार बंद कर दे, अन्यथा न केवल कार्रवाई होगी बल्कि उन्हें सलाखों के पीछे भी भेजा जाएगा। पुलिस के इस कार्रवाई के बाद इलाके के शराब माफियाओं में हड़कंप मचा हुआ है। Bureau report, India news viral, Bihar Jharkhand.
साहब का निर्देश प्राप्त हुआ है कि बिहार में जहरीली शराब कांड के बाद पूरा झारखंड अलर्ट पे है। इस संबंध में डीआईजी साहब, एसपी साहब का हम लोग को लगातार निर्देश दिया जा रहा है कि कहीं भी अवैध दारू की ढुलाई हो रही है, चुलाई हो रही है या कहीं कोई धंधा कर रहा है, उसको अविलंब नष्ट करने के लिए। और उसी के संबंध में हम लोग ये सब कार्रवाई कर रहे हैं कि अपने क्षेत्र में कहीं भी कोई भी महुआ, अंग्रेजी, कोई भी अवैध अगर शराब को कारोबार कर रहा है तो उसको बंद करना है। ये उत्तमडीह पड़ता है सापड़ा के पास। पूर्व से भी लगातार शिकायत आ रही थी कि यहाँ पे भट्टी है जहाँ पे अवैध महुआ की चुलाई की जाती है। इस संबंध में आज तोड़फोड़ किया गया है और काफ़ी मात्रा में जावा करीब 200-250 केजी और दारू करीब 30-35 लीटर मिला है। और सब सामान को जो भी सामान नष्ट करने लायक था तोड़ दिया गया है। चूल्हा था, चूल्हा को तोड़ दिया गया है। और अब जहाँ जहाँ भी सूचना मिलेगी, जानकारी मिलेगी करेंगे। और एक रिक्वेस्ट है आप लोगों से।